अलो दोस्तों आप सबको प्रभुईशु मसी के नाम से प्यार भरा जह मसी की दोस्तों स्वागत करते हैं आज के इस नए वीडियो में दोस्तों आज का विशाय है कि बाइबल के ये दो बचन सैतान नहीं चाहता कि आप इसे समझें हाँ मेरे प्रियों आज जो मैं दो बचन आपको बीच में दूँगा सैतान कभी नहीं चाहता है कि ये दो बचन को आप समझ पाएं और ये दो बचन को आप हमेशा याद रखें जैसे कि प्रियों बाइबल के हरी एक बचन है जे परमिश्वर की प्रेरना से लिखा है और पर प्रियों आप मेरे साथ वीडियो को लाश्ट तक देखें ताकि आज मैं दो बचन जो बताने वाला हूँ उस दो बचन को आप जान सके कि वह दो बचन कौन सा है जो सैतान कभी नहीं चाहता है कि आप इसे समझें चलिये वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों रोमियो आठ ध्याय के 38 और 49 आयत को हम देखते हैं बचन बताती है क्योंकि मैं निश्चय जानता हूं कि न मिर्तू न जीवन न श्वर्गदूत न परधानताएं न बर्तमान न भविश्य न सामर्थ न उचाई न घराई और न कोई और श्रिष्टी हमें परमिश्वर के प्रेम से ज तो दोस्तों यहां बचन बताती है कि परमिश्वर आपसे इतना प्यार करते हैं परमिश्वर आपसे इतना प्रेम रखते हैं कि आपको मिर्तू और न श्वर्गदूत न परधानताएं न बर्तमान न भविश्य न सामर्थ न उचाई न गहराई और न कोई श्रिष्टी के कोई भी ऐसा चीज है जो आपको परमिश्वर के प्रेम से अलग कर सकता है आपड़ यह जो बतन बचन है मेरे प्रियों यह सैतान कभी नहीं चाहता है कि आप इसे गहराई से मनन करें गहराई से इस बचन को आप समझें क्योंकि सैतान हमेशा है जे मिर्टु का डर देता है, सैतान हमेशा है जे आपके जीवन में नानापरकार के प्रोब्लम और परिसानी को सामने लाके ख़़ा करके दिखाता है कि देखो ये परसानी से तुम बाहर नहीं निकल सकते हो सैतान हमेशा चाहता है कि आप परमिश्वर के प्रेम से अलग हो सके लेकिन बाइबल बचन यहां बताती है कि ये सारी परसानी ये सारे चीज है जे आपको परमिश्वर के प्रेम से अलग नहीं कर सकता है क्योंकि परमिश्वर इन सारी चीजों से बढ़ करके है, सारी चीजों से उपर है, जैसा कि प्रियों हम आप सब जानते हैं कि परमिश्वर प्रेम करने वाला है और परमिश्वर इतना प्रेम करते हैं कि उन्होंने अपने एक लौता पूत्रे ईशु मसी को दे करके हम सब को बीच में वो शावित किया कि अपने पूत्र से विबार करके इस जगत से प्यार करते हैं जैसा कि यहुना तीन का सोला काता है कि परमिष्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपने एक लौता पूत्र को दे दिया ताकि जो को इस पर विश्वास करे वो नास नहों प प्रियों दोस्तों परमिश्वर हम सब से प्यार करते हैं आप से प्यार करते हैं और आपके लिए हमेशा परमिश्वर चिंता करते हैं लेकिन सैथान यह है जे मिर्तु का डर और नाना प्रकार के परसानी का डर है जे आपको दे देता है और दे करके आपके अंदर देना नहीं चाहता है कि परमेश्वर आपसे इस सारे चीजों से बढ़ के प्रेम करते हैं जैसा कि इम्रियाह लिखते हैं 31 अध्याय के तिर में यहवा ने मुझे दूर से दर्सन दे कर कहा है मैं तुझसे सदा प्रेम रखता आया हूं इस कारण मैंने तुझ पर अपनी करु नजर रखने वाला परमेश्वर है हम आपको पर देखने वाला परमेश्वर है और हम आप पर हमेशा है करुना बनाए रखने वाला है और परमेश्वर हमेशा हम आपको चाहता है कि हम आप जीवन की और बरें उस अनंत काल के जीवन की और जाए अनंत काल के नास की और न जीवन है उसके तरब जाने के लिए परमेश्वर है जी हम आपको नहीं चाहता है वह हम आपको हमेशा चाहता है कि अनंत काल के जीवन के लिए हम लोग है जे पर्यास करें जैसा कि भजन का अर्दावद है जे लिखते हैं भजन सहीता 124 के दू और तीन आयत में कहते हैं यदि यहवा उस समय हमारी ओर ना होता तब मनुश्वों ने हम पर चरहाई की तो वे हमको उसी समय जीवित निगल जाते जब उनका क्रोध हम पर भड़का था तो दोस्तों यहाँ पर दावद है जे असपश्ट इस बातों को कर रहे हैं कि अगर परमिश्वर हमारी ओर नहीं रहते तो जो हमारा जो सत्रू था वो हम पर जिस समय चरहाई किया था उसी समय हमें जीवित है जो निगल जाता और उसका जो क्रोध हम पर भड़का था तो वो हमें नास कर देता वो हमें छोडता नहीं लेकिन वो कहते हैं कि हमारी ओर यहवा है हमारे तरफ से परमिश्वर है और हमारे तरफ से जब परमिश्वर है तो इन सारे चीजों से वो बचाने वाला है जैसा कि 6 आयत में कहते हैं धन्य है यहवा जिसने हमको उनके दातों तो दोस्तों यहां पे असपस्ट दावद इस बातों को बताना चाहते हैं कि जिनके तरब से धन्न है यह परमिश्वर पित्ता उनके तरब से सुरच्छा है परमिश्वर हमेशा है जे उन सारे चीजों से सत्रों से और सारे प्रकार के उसे बैरियों से बचाने वाला परमिश्वर है वो आपको बिमारी से भी बचाएगा आपको परेशानी से भी बचाएगा आपको हरे गड़े में गिरे हुए उससे भी परमिश्वर निकालने वाला परमिश्वर है जैसा कि प्रियों हम आप सब जानते हैं कि परमिश्वर इस बातों को साप कते हैं कि मैं तेरे बीच में जीवन और मरन दोनों हेजे रख दिया है धर दिया है और परमिश्वर कते हैं कि उसमें से जो तुम्हें चुनना है तो चुन ले जैसा कि विवस्था अभिवरन तीस अ जीवन और मरन आसीस और स्राप को तुम्हारे आगे रखा है इसलिए तू जीवन ही को अपना ले कि तू और तेरा वंस दोनों जीवित रहे। मेरे प्यारे मसी भाई बनो परमिश्वर कभी नहीं चाहते हैं कि हम आप नास हो जाएं। साप साप है जे कर आए कि मैं तुम्हारे बीच में है जीवन और मरन और आसीस और स्राप इन चीजों को रख दिया है और तुम्हें उसमें से जो चुनना है उसे तू चुन ले तुम्हारे आगे धर दिया है। ताज प्रियों हम आपके बीच में है जे इन सारी चीजों को परमिश्वर धरे हुए हैं वो चुनाव हम आपका है। मानो जाती का चुनाव है कि जीवन को अपनाते हैं ये आनंत काल को मिर्तु को अपनाते हैं। क्योंकि आज हम सबों को प्रभु ने एक ऐसा मार्ग दिया है जो अनंत काल के जीवन की और ले जाता है। और तो मार्ग ईशु मसी है। आर एक ऐसा मार्ग है, जोट मारग है जो अनंत काल के kingdoms की उर्ण ले जाता है और वो मार्ग है सैथान। मानों को भाला करके भूसला भटका करके तरा करके, वो हमिशा रचाता है कि परमिश्वर के प्रेम से अलग करें। परमिस्वर के प्रेम इसके बीच में आने ना देता कि ये परमिस्वर का प्रेम को समझ सके। तो दोस्तों, आज मैं जो दो बचन आप सबों को बीच में बताया, जैसा कि रोमियों में आठ हदियाय, 38 और 49 आयत कहता है, कि परमिस्वर के प्रेम से मिर्टू अलग नहीं कर सकता है, ना कोई परधानता है, ना बरतमान, ना भविष, ना कोई सामर्थ, ना उचाई, ना गहराई, और इतना तक कहता है कि स्रिष्टी के कोई भी है जे चीज है जे हमें परमिस्वर के प्रेम से अलग नहीं कर सकता है, तो दोस्तों जब आपको डर लगे तो आप इन बाचनों को हमेशा अध्यान करें और इन बाचनों को समझने का प्रियास करें कि परमिश्वर आप से क्या कहना चाहते हैं परमिश्वर आपसे यही बताना चाहते हैं कि अगर आप मर भी जाते हैं फिर भी आप परमिश्वर के प्रेम से आप अलग नहीं है परमिश्वर आपको हमेशा आजे कहा है कि मैं तुम्हें अनंत काल के लिए जीवन में ले जाऊंगा तो प्रभू हमेशा ले जाएंगे इस और उनके सिच्छा में आगे को बढ़ते जाए, और परमिश्वर निकाहा है कि मैं तुम्हें अनात नहीं छोρूँगा, मैं तुम्हें अपने हाथों से छिन नहीं सकता है, तो प्रियों भिश्वास करें, क्योंके परमिशवर हमेशा चाने जाते हैं कि अगर यहवा हमारी और से तक हम सात्रू करते हैं AUँघए यहुळ द्धन है परवियू को को का आप आपको चुनाव करना है कि क्या हम अनंद काल के जीवन में जाएं या अनंद काल के मरन में जाएं क्योंकि हम आपके बीच में धर दियें अच्चूनना हम लोगों को है उस रास्ता को हम आपको अपनाना है तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि ये छोटी वीडियो से आप आसीस मैं हुए है दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल पे नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन ओल को जरूर दवा दें ताकि इसी तरह से जब भी वीडियो डालूं आप तक आसानी से प मेरा वीडियो डालने का मकसद होता है कि आप प्रभू में सदा आगे बरते जाए प्रभू के बाइबल सिच्छा में आगे बरते जाए परमिश्वर के बचन में आगे बरते जाए आप प्रभू आपको जीवन मेहजे बहुत आएसे कार्ज करे और आसीस करे तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद मिलते अगले वीडियो में तब तक आप अपना ख्यारा रखें आप सब को जय में सीकें गाड़ बलेस यूँ